हेलो दोस्तों, Yatharth Hindi education classes में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य के इम्पोर्टेंट प्रश्न जो हिंदी टीजीटी पीजीटी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। पहला प्रश्न है आज का कि निम्नलिखित कवियों को उनके जन्म स्थान के साथ सुमेलित कीजिए और इसके लिए आपको नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करना है। तो राइट आंसर इसमें ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए राइट आंसर है। ए का चौथा गुरु नानक का जन्मस्थान तलवंडी है, दादू दयाल का अहमदाबाद है, धर्मदास का जन्मस्थान है बांधवगढ़ और सुंदरदास का जो जन्म स्थान है वो है दौसा। अगला प्रश्न है, भक्ति के आंदोलन की जो भक्ति के आंदोलन की जो लहर दक्षिण से आई उसी से उत्तर भारत की परिस्थिति के अनुरूप हिंदू मुसलमान दोनों के लिए एक सामान्य भक्ति मार्ग की भी भावना कुछ लोगों में जगाई, उक्त कथन किसका है? राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन बी है। यह कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। हरि अनंत हरि कथा अनंता, कह ही सुनहि बहुविधि सब संता। रामकथा के प्रसंग में तुलसीदास ने यह बात किससे कहलवाई है? राइट आंसर इसमें ऑप्शन सी है, शिव से यह कथन कहलवाया है। सुमेलित कीजिए, संप्रदाय है और उसके प्रवर्तक हैं। यहाँ पे पंक्तियाँ हैं यह और संबंधित हैं जो कवि उनसे। जाके मुँह माया न नहीं ना ही रूप करू कुरूप, तो इसके लिए कूट दिया गया है, आपको सही कूट का चयन करना है कि कौन सा सही होगा। ऑप्शन सी इसमें सही है। पहले का जो है तीसरा है, जाके मुँह माया नहीं नहीं ना ही रूप कुरूप, कबीरदास की यह पंक्ति है। औमन जानी कबित अस कीन्हा मकु यह रह जगत मह चीन्हा, इस पंक्ति के लेखक हैं मलिक मोहम्मद जायसी। हरि है राजनीति पढ़ी आए, यह पंक्ति लिखी गई है सूरदास के द्वारा। नमामि नमामि मीसान निर्वाण रूपम विभुम व्यापम व्यापकम ब्रह्म वेद स्वरूपम, तो यह पंक्ति लिखी गई है तुलसीदास जी के द्वारा। अगला प्रश्न है, तन नाम बुन नाम तजियो कबीर, राम नाम लिखी लियो शरीर। मुसी मुसी रोवे कबीर की माई, ए बारिक कैसे जीवही खुदाई। उक्त काव्य पंक्तियों में प्रयुक्त मुसी मुसी का भावार्थ है। ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर है इसके लिए। पहला और दूसरा इसका सही भावार्थ है। मन ही मन रोना और दूसरा है कि सिसक सिसक कर रोना। रास पंचाध्यायी की प्रमुख विशेषताएँ हैं। रास पंचाध्यायी की जो मुख्य विशेषताएँ हैं, ऑप्शन बी राइट आंसर है। पहला, दूसरा और तीसरा। यह रोला छंद में लिखी गई है, बिल्कुल सही है। इसमें कृष्ण रासलीला का विस्तार के साथ वर्णन है, यह भी सही है। इसमें अनुप्रासादिक युक्त साहित्यिक भाषा का प्रयोग किया गया है तो पहला, दूसरा और तीसरा इसके संबंध में सही कथन है। यो ही मन मेरो मेरे काम को न रहियो माई, श्याम रंग हुए करी सामान्यो श्याम रंग में। उक्त काव्य पंक्तियों में कोई गोपी का या भक्त कहना चाहते हैं। ऑप्शन बी तीसरा और चौथा इसके लिए सही है कि श्री कृष्ण के रंग में रंग कर मेरा मन उन्हीं के जैसा हो गया, मेरा मन श्री कृष्ण के वश में हो गया। हरिदासी संप्रदाय के राधा कृष्ण हैं। हरिदासी संप्रदाय के राधा कृष्ण हैं। ऑप्शन ए, लोक निरपेक्ष। सूरदास के बारे में आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित कौन से कथन सही हैं? ऑप्शन बी, दूसरा, तीसरा और चौथा। उन्होंने भागवत के दसम स्कंद की कथा इतिवृत्त के रूप में कह दी है। उन्होंने भिन्न भिन्न लीलाओं को अत्यंत मधुर मनोहर पदों में गाया। उनके पद अत्यंत प्रलभ, प्रगल्भ और काव्यपूर्ण हैं। श्याम विनोदी रे मधुबनिया, अब हरि गोकुल काहे को आवहि चाहत नौ यौवनिया। सूरदास प्रभु तजी कामरी, अब हरि भये चिकनिया। अब हरि भये चिकनिया के द्वारा सूरदास क्या कहना चाहते हैं? ऑप्शन डी श्री कृष्ण को श्री कृष्ण छैला हो गए हैं और श्री कृष्ण सुंदर छवि वाले हो गए हैं। कालक्रम के अनुसार आचार्यों का सही अनुक्रम है। राइट आंसर ऑप्शन डी है। रामानुजाचार्य, निम्बार्काचार्य, माधवाचार्य और वल्लभाचार्य, इनका सही अनुक्रम है कालक्रम के आधार पर। निम्नलिखित कवियों को उनकी प्रवृत्ति के आधार पर सुमेलित कीजिए।
राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन सी, स्वामी हरिदास मधुरोपासक, मलूकदास निर्गुणोपासक, कन्हपा निरीश्वरवादी और कुतुबन एकेश्वरवादी। निम्नलिखित में कौन सी रचना अग्रदास की नहीं है? जो रचना अग्रदास की नहीं है वह बतानी है। ऑप्शन डी राइट आंसर है। रूप मंजरी, ध्यान मंजरी, कुंडलिया और राम ध्यान मंजरी यह अग्रदास की रचनाएँ हैं। तोरी मानिनी तै हियो फोरी मोहिनी मान, प्रेम देव की छवि की लखी भये मियाँ रसखान। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार उपयुक्त दोहे से प्रमाणित होता है कि रसखान किसी स्त्री पर आसक्त थे, स्त्री मानववती थी और रसखान का अनादर करती थी। रसखान को भास हुआ कि जिस पर गोपियां मरती हैं उसी पर ध्यान लगाया जाए। निम्नलिखित में कौन सा कवि कृष्ण भक्ति धारा के कवियों में शामिल नहीं है? ऑप्शन ए नाभादास, यह कृष्ण भक्त कृष्ण भक्ति धारा के कवियों में शामिल नहीं है। मलूकदास के विषय में निम्न कथनों पर विचार करें। राइट आंसर ऑप्शन बी है। उन्होंने सगुण ब्रह्म की भी आराधना की है और उन्होंने खड़ी बोली में भी रचना की है। जीवन मुँह चाही को नीको, दरस परस दिन राति करती है, कान्ह पियारे पी को। उपयुक्त पंक्तियों में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस भाव की अभिव्यक्ति मानी है? ऑप्शन सी अयुषा भाव की। तुलसी की विलक्षण प्रतिभा इस बात में है कि उन्होंने भक्त और रचनाकार की भूमिकाओं का एक साथ सफल निर्वाह किया है। भक्त मूलतः दैवी शक्ति के किसी स्वरूप में आस्था रखता है, जबकि रचनाकार अपनी आस्तिकता नास्तिकता के बाद एक मूलतः ऐहिक या कि धर्मनिरपेक्ष कर्म में प्रवृत्त होता है। तुलसीदास के विषय में उपयुक्त कथन किस साहित्य इतिहासकार का है? राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन ए है, राम स्वरूप चतुर्वेदी का यह कथन है। ऑप्शन ए राम स्वरूप चतुर्वेदी। अगला प्रश्न है, तुलसी को तुलसी की विलक्षण प्रतिभा इस बात में है कि उन्होंने भक्त और रचनाकार की भूमिकाओं का एक साथ किस विद्वान ने कहा था कि बुद्धदेव के बाद भारत में सबसे बड़ा लोकनायक तुलसीदास थे? राइट आंसर ऑप्शन बी है, जॉर्ज ग्रियर्सन ने कहा है यह। अगला प्रश्न है, स्थापना है और इसका तर्क है, कृष्ण भक्ति काव्य वृत्ति के उत्कर्ष का दर्शन है, इसलिए उसका पूर्णास्वाद उज्जवल रस में होता है। राइट आंसर ऑप्शन सी है इसके लिए। दोनों ही गलत हैं। रामचरितमानस के उत्तरकांड में उन्होंने ज्ञान की अपेक्षा भक्ति को कहीं अधिक सुसाध्य और आशुफलदायिनी कहा है। यह कथन किसका है? ऑप्शन सी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का यह कथन है। प्रेम मार्गी सूफी काव्य की विशेषताएँ हैं। प्रेम मार्गी सूफी काव्य की विशेषताएँ हैं। ऑप्शन बी ईश्वर को नायिका के रूप में परिकल्पित करना, कथानक रूढ़ियों का अनिवार्यतः प्रयोग करना। साधो देखो जग बौराना, सांची कहो तो मारन धावे झूठे जग पतियाना। हिंदू कहत है राम हमारा, मुसलमान रहमाना, आपस में दो लड़े मरतु हैं, मरम कोई नहीं जाना। उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा कबीर का संदेश नहीं है? यह पंक्तियाँ कबीरदास के द्वारा लिखी गई हैं। तो ऑप्शन ए है धार्मिक असहिष्णुता, नहीं है इसमें उनका संदेश। निम्नलिखित में से राम भक्ति शाखा के कवि हैं, कौन से हैं जो राम भक्ति शाखा से संबंधित कवि हैं? ऑप्शन ए पहला, दूसरा और तीसरा। स्वामी अग्रदास संबंधित है राम भक्ति से, नाभादास भी संबंधित है और हृदय राम से, हृदय राम भी संबंधित है। तेरा मेरा मनुआ कैसे एक होई रे, मैं कहता हूँ आखिन देखी, तू कहता कागद की लेखी। उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा मंतव्य सही नहीं है? ऑप्शन सी, ऑप्शन इसके लिए राइट आंसर है ए, अनुभवों को महत्व। इसके अतिरिक्त ब्रह्मांड ब्रह्मांड, बाह्यांड बाह्याडंबरों को की प्रतिष्ठा, लोकज्ञान की महत्ता, सहज बात की सहजता से कहना, सहज बात को सहजता से कहना, यह सब इसके लिए सही है। अगला है रामचंद्र शुक्ल के अनुसार शिवसिंह सरोज के गिनाए नए गिनाए गए ग्रंथ हैं। रामचंद्र शुक्ल के अनुसार सिंह सरोज के गिनाए गए ग्रंथ हैं। ए है इसमें राम सतसई और कालखा रामायण।
कै ब्रहनी को मीच दे, कै आपा दिखलाई, आठ पहर का दाक्षिणा मोपे मौपे सहाना जाई। इन पंक्तियों में प्रेम की किस स्थिति का वर्णन हुआ है? ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर है, प्रिय की निष्ठुरता का वर्णन हुआ है। अगला प्रश्न है, एक और सूची एक और बी को मिलान करना है। सूची एक और बी को मिलान करना है और इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन, देख लेते हैं सीधे मिलान इसका। तो ए का, इसमें ए का पहला है, यानी कि प्रकृति जाके जोई अंग परी, स्वान पूछ कोटिक जो लागे सूधी ना काहू करी, पहला है। बहुविध चित्र बनाई के हरि रच्यो क्रीड़ा रास, जे ही न इच्छा झूली वे की ऐसी बुद्धि के ही पास। यह पंक्ति कबीरदास जी की ही यह पंक्तियाँ हैं। और थारो रूप देखा अटकी, कुल कुटुंब सजन सकल बार बार हटकी, यह पंक्ति मीराबाई की है। और जो अंतिम अंतिम पंक्ति है, गुरु गिन मोहि प्रबोध दुखित देखि आचरण मम मोहि उपजई अति क्रोध दंभ ही नीति की भावई, तुलसीदास की यह पंक्तियाँ हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन निर्गुण भक्ति काव्य के कवि नहीं हैं? कौन है जो कि निर्गुण भक्ति काव्य के कवि नहीं है? जो नहीं है वो बताने हैं। ऑप्शन ए इसके लिए राइट आंसर है, इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है, मलूकदास हैं। ईश्वर अंश जीव अभिसानी, चेतन अमल सहज सुख रा, राशि। तो इन पंक्तियों में कौन सा दर्शन है? ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर है, विशिष्टाद्वैतवाद है इसमें। तुलसीदास के रामचरितमानस के उत्तरकांड में, तुलसीदास ने रामचरितमानस के उत्तरकांड में क्या प्रतिपादित किया है? ऑप्शन ए राइट आंसर है, ज्ञान की अपेक्षा। ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर है और इसके लिए पहला और दूसरा दोनों सही है कि ज्ञान की अपेक्षा अधिक सुसाध्य आशु फलदायिनी है और कलयुग में असंतों की संगति लाभदायक होगी। अगला प्रश्न है, नागमती वियोग खंड से संबंधित सही तथ्य है। नागमती वियोग खंड से संबंधित सही तथ्य कौन सा है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, पहला और चौथा यह बारहमासा शैली में लिखा गया है, यह सही है। और चौथा है कि नागमती के आंसुओं से सारी सृष्टि भीगी हुई जान पड़ती है। कबीर कूता राम का मेरा नाव, गले राम की जेवड़ी चित खेचे तित जाऊँ। इस दोहे में किस तरह की मानसिकता व्यक्त हुई है? ऑप्शन ए आत्मसमर्पण की। महारारी गिरधारी गोपाल दूसरा कुया दद मथ धृत घृत काढ़ लया दा डार दया छूना छुया। उक्त पंक्तियों में छुया का अर्थ क्या है? ऑप्शन बी राइट आंसर है इसके लिए, इसका अर्थ है मट्ठा। अगला प्रश्न है कि आखियाँ हरि दर्शन की भूखी बारक वह मुख फेरी दिखाओ, दुही पै पिबत पतुखी। उक्त पद में पतुखी का अर्थ क्या है? ऑप्शन डी राइट आंसर है पत्ते का दोना। तो इसी के साथ ये वीडियो यहीं पर एंड होती है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। धन्यवाद।